दिवंगत पार्श्व गायक Kishore Kumar को सबसे प्रतिष्ठित व्यक्तित्वों में से एक माना जाता है, जिनकी उपस्थिति अभी भी उद्योग में छूट जाती है। प्रतिभाशाली गायक, जो एक सफल अभिनेता, फिल्म निर्माता, संगीतकार और गीतकार भी थे, के पास एक जादुई आवाज थी जिससे लोग तुरंत जुड़ सकते थे। अपने शानदार करियर में गायक ने Rajesh Khanna, Amitabh Bachchan, Rishi Kapoor और अन्य जैसे कई लोकप्रिय bollywood अभिनेताओं के पीछे आवाज उठाई थी। लेकिन एक अभिनेता ऐसा था जो इस जादुई पार्श्व आवाज कुछ समय के लिए से रहित था, और यह कोई और नहीं बल्कि अभिनेता Mithun Chakraborty थे। यह सत्तर के दशक के उत्तरार्ध में था जब Kishore Kumar ने उन्नीस सौ उनहत्तर में अपनी दूसरी पत्नी अभिनेत्री Madhubala के निधन के बाद उन्नीस सौ छिहत्तर में उनकी तीसरी पत्नी अभिनेत्री Yogeeta Bali से शादी की थी। लेकिन यह सुना गया कि योगिता ने मिथुन को डेट करना शुरू कर दिया था। फिल्म ख्वाब 1980 के सेट। कहा जाता है कि मिथुन से प्यार करने वाली योगिता ने Kishore Kumar को उनके लिए छोड़ने का फैसला किया। 1978 में शादी के दो साल बाद ही किशोर और योगिता अलग हो गए। मिथुन ने अपने फिल्मी करियर की शुरुआत 1976 में आई फिल्म मृगया से की थी। इस फिल्म में दमदार अभिनय के लिए उन्हें सर्वश्रेष्ठ अभिनेता के राष्ट्रीय पुरस्कार से नवाजा गया था। वह एक सफल अभिनेता थे, इसलिए उनका नाम सहकलाकारों रंजीता, Yogeeta Bali, सारिका और अन्य के साथ जुड़ा, लेकिन श्रीदेवी के साथ उनका अफेयर सबसे ज्यादा चर्चा में रहा। उन्नीस सौ चौरासी में आई फिल्म जग उठा इंसान में मिथुन श्रीदेवी ने पहली बार स्क्रीन शेयर की थी। इस फिल्म की शूटिंग के साथ ही इनके अफेयर की खबरें आने लगी। Mithun Chakraborty ने खुद एक इंटरव्यू में कबूल किया था कि उन्होंने श्रीदेवी से गुपचुप तरीके से शादी की थी। मिथुन श्रीदेवी की गुपचुप शादी सिर्फ तीन साल ही चल पाई। 1988 में दोनों अलग हो गए। दरअसल जब मिथुन की पत्नी Yogeeta Bali को इस शादी के बारे में पता चला तो रिपोर्ट्स के मुताबिक उन्होंने आत्महत्या करने की कोशिश की थी, जिसके कारण मिथुन को पीछे हटना पड़ा और श्रीदेवी को छोड़कर अपनी पत्नी और बच्चों के पास लौटना पड़ा। इस कहानी से हमारा उद्देश्य किसी की भावना को ठेस पहुंचाना नहीं है। अगर किसी को ठेस पहुंचती है तो उसके लिए हमें बहुत खेद है। अधिक वीडियोस के लिए मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें।